खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए K9 Media. सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और हाँ, बेल आइकन दबाना।
नमस्कार दोस्तों, K9 Media में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस सियासी मंथन में हम हर राजनीतिक गतिविधि पर चर्चा करते हैं और इन दिनों जो है वो किसान आंदोलन चला हुआ है और इस किसान आंदोलन के चलते हरियाणा की राजनीति पे किस तरह का प्रभाव पड़ता है, इन्हीं सब बातों पे हम चर्चा करते हैं। आज हम चर्चा करने वाले हैं मंत्रिमंडल विस्तार को लेके। जी हाँ, जिस तरह से बीजेपी जेजेपी की सरकार है और पिछले दिनों मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर और दुष्यंत चौटाला वो अमित शाह से मिले, प्रधानमंत्री से मिले और वहाँ से बाहर निकल के उन्होंने कहा कि सरकार पाँच साल यूँ ही चलेगी, तो इस सरकार को पाँच साल लगातार चलाने के लिए अब जोड़ तोड़ की राजनीति भी करनी वो शुरू कर दी गई है, क्योंकि कहीं ना कहीं जेजेपी नेताओं का विरोध हो रहा है, बीजेपी नेताओं का विरोध हो रहा है। तो ऐसे में अब कुछ आज़ाद उम्मीदवारों समेत तमाम को मंत्रिमंडल विस्तार करके सभी को एडजस्ट करना होगा, सभी को जगह देनी होगी। इसी चर्चा के साथ हमारे साथ मौजूद हैं हमारे राजनीतिक विशेषज्ञ प्रमोद शर्मा जी। सर, क्या लगता है सरकार किसान आंदोलन के प्रेशर के चलते कोई मंत्रिमंडल में विस्तार करेगी?
देखिए अरुण भाई, जैसा कि हम सब लोग जानते हैं कि हरियाणा विधानसभा नब्बे विधायक हैं, मुख्यमंत्री समेत चौदह विधायकों को ही मंत्री बनाया जा सकता है। ये सरकार तीन टाइप के विधायकों से मिलकर बनी हुई है, जिसमें निर्दलीय विधायक हैं, जननायक जनता पार्टी के विधायक हैं और भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने ऐलान किया है कि जो हरियाणा विधानसभा का बजट सत्र होगा उसमें वो अविश्वास प्रस्ताव लाएँगे। तो अब सरकार ने भी कमर कस ली है, सरकार ने भी अपने विधायकों को मनाना शुरू कर दिया है। बताया जा रहा है कि दुष्यंत सिंह चौटाला अपने विधायकों को व्हिप जारी करेंगे, जिसमें उनके सभी विधायकों को सरकार के पक्ष में वोट डालना जरूरी होगा। वही चालीस विधायक भारतीय जनता पार्टी के, पचास और पांच निर्दलीय विधायक भी जो है सरकार के साथ बताए जा रहे हैं। तो सरकार ने अपने पचपन विधायकों का समर्थन जुटा लिया है। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा का कहना है कि जो विधायक इन कानूनों का समर्थन करते हैं वो सरकार को वोट डालें और जो विधायक इन कानूनों का खिलाफत करते हैं वो लोग सरकार के खिलाफ में वोट डालें। तो कुल मिलाकर मुख्यमंत्री ने भी, पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने अपना तीर चल दिया है। अब जो है सरकार अपने पचपन विधायकों को तैयार किए हुए वही चौंतीस से पैंतीस विधायक भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ बताए जा रहे हैं। सरकार को लगता है कि विधायकों को मनाने के लिए मंत्रिमंडल में विस्तार किया जा सकता है। विधायकों को सेट करने के लिए मंत्रिमंडल का विस्तार जरूरी है। छब्बीस जनवरी के बाद जल्दी ही सरकार मंत्रिमंडल का विस्तार करेगी। बताया जा रहा है कि इसके लिए सबसे पहले मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री जी अमित शाह जी से मिले थे और उसके बाद जो है उप मुख्यमंत्री की मुलाकात हुई थी माननीय प्रधानमंत्री जी से। पिछले तीन दिनों से हरियाणा भारतीय जनता पार्टी के प्रभारी विनोद तावड़े जी, जो कि महाराष्ट्र के निवासी हैं, वो भी जो है तीन दिन हरियाणा प्रवास पर रहे थे। उन्होंने सभी विधायकों से बारी बारी बातचीत की और जिलाध्यक्षों की भी राय ली।
उस राय से ये पता लगा कि विधायकों ने जो है उनके सामने दुखड़ा रोआ कि अफसरशाही जो है प्रदेश में हावी है और अफसर जो उनके काम नहीं कर रहे। इसके साथ साथ जो है विधायकों और जिलाध्यक्षों ने कहा कि मंत्री भी उनकी सुनवाई नहीं कर रहे हैं और कई सारे विधायकों ने तो यहाँ तक कहा कि सबसे बड़े मंत्री, कई विधायकों ने यहाँ तक कहा कि सबसे ज़्यादा मंत्रालय दुष्यंत के पास, उसके दस मंत्रालय में हमारी बिल्कुल नहीं चलती है। तो इसके बाद उन्होंने फीडबैक लिया और कल जो है लगभग दो घंटे छतरपुर स्थित दुष्यंत के फार्म हाउस पर जो है प्रदेश अध्यक्ष धनखड़ जी और तावड़े जी ने मिलकर मुलाकात की और अगले मंत्रिमंडल का ताना बाना बुना। हमारे सूत्रों से जो मेरी रिपोर्ट मिली उसके हिसाब से भारतीय जनता पार्टी के नेता हर लोकसभा क्षेत्र से एक विधायक को कम से कम मंत्री बनाया जाएगा, क्योंकि अभी तक जो है सोनीपत और रोहतक लोकसभा से कोई भी मंत्री नहीं है। इसके साथ साथ ये कहा गया कि दो निर्दलों को पक्का मंत्री बनाया जाएगा। सरकार ने तय किया है कि सरकार को स्थिर बनाए रखने के लिए दो निर्दलीय विधायकों को मंत्री बनाना जरूरी है। एक रंजीत सिंह पहले मंत्री हैं, दूसरे मंत्री के लिए नयनपाल रावत और रणधीर सिंह गोलन का नाम लिया जा रहा है। इसके साथ साथ जो है एक जननायक जनता पार्टी के विधायक को मंत्री बनाया जाएगा, उसमें जो है देवेंद्र बबली का नाम सबसे आगे लिया जा रहा है। वही भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को लगता है कि अपने एक विधायक को मंत्री बनाया जाएगा। उससे पहले कम से कम तीन मंत्रियों का, तीन मंत्रियों की छुट्टी तय बताई जा रही है। सबसे ज्यादा रडार पर इस समय जो मंत्री हटाने जाने के नाम पर हैं, सबसे ज्यादा नाम लिया जा रहा है ओम प्रकाश यादव जी का, उसके बाद नाम लिया जा रहा है, अ, कमलेश ढांडा जी का, उसके बाद नाम लिया जा रहा है मूलचंद शर्मा जी का और इसके साथ साथ जो है संदीप सिंह का नाम भी लिया जा रहा है। लेकिन किसान आंदोलन के कारण सिख चेहरा होने के नाते संदीप सिंह को फिलहाल जो है मैदान मिल गया है। अब तीन विधायकों, अब तीन मंत्रियों की छुट्टी हो सकती है, क्योंकि इसके पीछे बहुत सारे लॉजिक है। सबसे पहले कारण है सोनीपत रोहतक लोकसभा से एक एक जो मंत्री का बनना। सोनीपत लोकसभा में तीन विधायक हैं, राय के विधायक मोहनलाल बड़ौली, गन्नौर के विधायक निर्मला चौधरी और जींद के विधायक डॉक्टर कृष्ण मिड्ढा। वहीं जो है रोहतक लोकसभा में एकमात्र विधायक, अ, लक्ष्मण सिंह यादव जो कोसली के विधायक। तो अगर रोहतक लोकसभा से एक मंत्री बनाया जाता तो लक्ष्मण सिंह यादव को मंत्री बनना तय है। लक्ष्मण सिंह यादव को मंत्री बनाने के लिए ओम प्रकाश यादव का रिजाइन करवाया जा सकता है। वहीं मुख्यमंत्री की सबसे ज्यादा पसंद अभय सिंह यादव बताए जा रहे हैं। इसके साथ अगर सोनीपत में ब्राह्मण नेतृत्व के नाम पर अगर मंत्री बनता है तो मूलचंद शर्मा को हटाकर मोहनलाल बडोली को मंत्री बनाया जा सकता है। वहीं जो है अगर निर्मल चौधरी को मंत्री पद दिया जाता है तो कमलेश ढांडा को हटाया जा सकता है। इसके साथ साथ जो है डॉक्टर मिड्ढा को भी मंत्री बनाया जा सकता है। पिछली बार जो है इस सरकार में मनीष ग्रोवर भी मंत्री थे, उसकी जगह डॉक्टर कृष्ण मिड्ढा का नाम चला हुआ है। तो कुल मिलाकर यह कि अब जो है सरकार ने अपने चार मंत्रियों को चार, अब जो है सरकार अपने चार मंत्रियों की छुट्टी करना चाहती है और चार नए मंत्री, चार से पांच नए मंत्री बनाना चाहती है। तो इसके लिए जो है कमलेश ढांडा जी, मूलचंद शर्मा जी और तीसरे मंत्री ओम प्रकाश यादव जी की छुट्टी तय बताई जा रही है। हालांकि ये मुख्यमंत्री का विशेषाधिकार है, अंतिम समय तक भी मुख्यमंत्री जाए जिसको जो है मंत्री बना सकते हैं, लेकिन ऊपर से जिस तरह का प्रेशर है उसे बताया जा रहा है कि कम से कम जो है तीन से चार विधायकों की छुट्टी करके तीन चार जो है नए मंत्री बनाए जाएंगे। वहीं एक निर्दलीय मंत्री बनने का तय है। अब ये तय कि अगर रणधीर गोलन को मंत्री बनाया जाता है तो कुरुक्षेत्र लोकसभा में संदीप सिंह के बाद रणधीर सिंह गोलन दूसरे मंत्री होंगे, तब जो है मंत्री पद के लिए कमलेश ढांडा की छुट्टी होगी। हालांकि इसके पीछे जो है कैथल के विधायक लीलाराम गुर्जर का भी मंत्री पद के लिए नाम चला हुआ है। रणदीप के खिलाफ मजबूत चेहरे के रूप में उसको जो वहाँ प्रमोट किया जा सकता है। वहीं जो है अगर निर्मल चौधरी की को मंत्री बनाया जाता है तब भी जो है महिला के नाते कमलेश ढांडा जी के ऊपर के पर कितने जा सकते हैं। इसके साथ साथ अगर मोहनलाल बड़ौली का नंबर आता है तो मूलचंद शर्मा की छुट्टी मानी जाती है, मानी जा रही है। और डॉक्टर मिड्ढा का नाम भी चला हुआ है और लक्ष्मण सिंह यादव अगर, अगर मंत्री बनते हैं तो ओम प्रकाश यादव की छुट्टी हो सकती है। तो कुल मिलाकर अभी तक जो है ये सरकार जो है <clears throat> कुल मिलाकर अपनी सरकार को स्थिर करने के लिए, विधायकों में बैलेंस करने के लिए, हर लोकसभा से एक मंत्री बनाने के लिए और जातीय और क्षेत्र संतुलन बनाए रखने के लिए मुख्यमंत्री जी अपना पासा फेंक सकते हैं। वही जो है हरियाणा भारतीय जनता पार्टी में दो ग्रुप है। एक ग्रुप मुख्यमंत्री का है जिसमें मुख्यमंत्री जी, सुभाष बराला जी, कृष्ण बेदी जी, संजय भाटिया जी और कुरुक्षेत्र के विधायक, कुरुक्षेत्र के सांसद नायब सैनी जी। वहीं जो है दूसरा ग्रुप जो है पूर्व पूर्व मंत्री रामबिलास शर्मा जी के नेतृत्व में चला हुआ है, जिसमें जो है जिसको जो है आजकल लीड कर रहे हैं गृह मंत्री अनिल विज जी। उसमें जो है धनखड़ साहब भी आते हैं, हमारे अभिमन्यु जी भी आते हैं। तो इस, इसी नाते ये ग्रुप भी चाहता है कि कम से कम एक मंत्री इनके ग्रुप से भी शामिल हो। प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ जी, पानीपत ग्रामीण के विधायक महिपाल ढांडा को मंत्री बनाया जाता है। अब तो ये तो भविष्य के गर्भ में ही है कि किसकी जो है मंत्री पद की लॉटरी लगती है और किसके पैरों के नीचे से कुर्सी खिसकती है। लेकिन कुल मिलाकर ये बताया जा रहा है कि अब जो है प्रदेश में तीन से चार मंत्रियों के पद जो वापस लिए जाएंगे और चार से पांच नए मंत्री बनाए जाएंगे। ये तो भविष्य के गर्भ में कौन मंत्री बन पाता है, लेकिन ये मुख्यमंत्री के लिए कड़ी अग्नि परीक्षा होगी। मुख्यमंत्री को उसमें जाती है और उसमें अच्छी तरह संतुलन सा-, साधने होंगे, क्योंकि पिछले दिनों में उन पर आरोप लगाया गया था कि प्रदेश में अब एक भी जो है वैश्य समुदाय का मंत्री नहीं है, सचिवालय में एक भी अग्रवाल समाज का अधिकारी नहीं है। कुल मिलाकर मैं ये कह सकता हूँ मंत्रिमंडल का विस्तार करना मुख्यमंत्री का विशेष अधिकार है, लेकिन इसके पीछे उन्हें जो है हर तरह के क्षेत्र और जातीय समीकरण को पूरा करना होगा।
बिल्कुल कहीं ना कहीं किसान आंदोलन का असर जरूर पड़ा सरकार पे, और ऐसे में कुछ मंत्रियों की छुट्टी हो सकती है और कुछ नए चेहरे मंत्रिमंडल में शामिल हो सकते हैं। इसकी इसी बीच एक बड़ी बात यह भी है कि 26 जनवरी को जिस तरह से कुछ किसानों द्वारा नेताओं का विरोध करने की बात हो रही है, तो ऐसे में गुरनाम सिंह चढूनी जो हरियाणा भारतीय किसान यूनियन के अध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा है कि कोई भी किसान किसी भी नेता का गणतंत्र दिवस यानी कि झंडा फहराने अगर वो जा रहा है, इस तरह के कार्यक्रम में शामिल हो रहा है, तो उसका विरोध ना किया जाए, उसका विरोध नहीं किया जाएगा। लेकिन इसके बावजूद भी जिस तरह से मुख्यमंत्री पानीपत के अंदर झंडा फहराने के लिए आ रहे हैं, तो ऐसे में किसान नेताओं ने ज़रूर उपायुक्त को एक ज्ञापन सौंप के ये कहा है कि वहाँ के उपायुक्त ही झंडा फहरा ले तो ठीक है, मुख्यमंत्री ना आए तो ये ठीक है। हालांकि वो विरोध नहीं करेंगे मुख्यमंत्री के कार्यक्रम का, लेकिन कहीं पे अगर कुछ ऐसा होता है तो किसानों को इसका जिम्मेवार ना ठहराया जाए, क्योंकि हालात जिस तरह से आज प्रदेश में बने हुए हैं, किसानों, किसान लगातार जो है वो विरोध कर रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, तो इसी बीच जो है हर कार्यक्रम वो देखकर ही करना उचित होगा। लगातार अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए K9 Media.